हाई दोस्तों कैसे हैं आप सब एक बाद फिर से आप लोग का बहुत बाद स्वागत दोस्तों आज की वीडियो में आपको बताऊंगा कि आपके घर की जो किचन और जो बादर होती है उसे किस तरीके से मेजर कर सकते हैं और जब आप जब आप यह सब बनवाते हैं और आप इनडियोर को हाईर करते हैं तो उस तरहीं किया मिटेटन अन्डेस्तेंडिंग होने के जाइथ तो दोसों चलिए ऊच्की वीडियो शुरू करते हैं है कि आधा है हुआ है सबसे पहले बात करतें कि जब विज़ा किज rappelle किन आप को बन वाट है फिर वारे k हला ऑप two ह que tarika करते और एंडियाने मिक्रेंगे सब सब्सक्राइल पूछ्तर कि आप कितने द्टीर स्कोर फिट के साफ आधिसे लेंगे तो इस तरीके से जो आप देखते हैं तो आपने फिर उसके बाद 5-6 बंदों को shortlist करा उसमें से आपने बोला कि 180 वाला कम ले रहा है तो जो है मैं 180 वाले से करवा लेता हूँ तो अब आपने 180 वाले से काम करवा लिया सारा काम हो चुका है काम में कोई कमी नहीं है तो पर्सक्लास तरीके से काम हो चुका है फिर लाश में बताते हैं कि valor करने के बारी रहे आती में थो उस टाइम पर प्रभलम होती है क्योंकि हमें बार हो गलत तरीके से और निर्ट में गर्याड़ करेगा तो उस गरा है इन तीनों को मल्टिपलाय करा जाता है और एक ऐसे फ्रेंट प्रेंट मेशर किया नहीं जो की लैंट हो गई और जो भी उसकी ब्रेंट हो गई तो इन दो को मेशर कर रहता है अब देखिए अब कहां पर प्रॉब्लम आती है जैसे सपोज आपके दो बन दे आये थे उ वो bottom cabinet का basically जो आपकी जो घेराई होती है तो उसमें कियाए कि मानलिया suppose आपकी जो kitchen है वो 10 ft जो हो लम्बी है और 2 fat की जो उसकी breath है तो अब आपने 10 into 2,5 यानि कितना आ गया पचीस square feet आपकी kitchen आई है इसी तरीके से जिसने आपको 180 पर स्कॉय फिट बताया अब वो कैसे मेजर करेगा माल लिया उसने आपकी 10 फिट और 25 इंटू जो 2 फिट अब हो यानिकि जश्ट आपका जो मेजरमेंट अब डबल हो गया तो डबल होने के कारण अब उसने 180 बताया तो 180 को मल्टिप्लाय करेंगे 50 से और 250 को उने मल्टिप्लाय करा 25 से तो अब आप देख सकते हैं कि एक ने बताये तो पैसे जाद आते लेकिन जब एक्शुल में जब मेजर करके सारी चीज़े निकली तो कितना डिफरेंस आ रहा है तो यह सारी चीज़े आपको पहले से खोल लीने कि बार में कोई भी misunderstanding नहीं हो और basically जो standard तरीका है वो front ही measure करने का है घहराई को measure करने का कोई भी इसमेंग रोल नहीं है क्योंकि square feet का मतला होता है कि length और breath को ही हम multiply करेंगे क्योंकि अगर जहापर 3 dimension आ जाती है तो महापर volume हो और अगर आप उससे personal कोई question पूछना चाहते हैं तो आप मुझे इस्टाग्राम पर follow करके मेरे को वहाँ पर मिरसे question पूछ सकते हैं तो उमीद करता हूँ कि आपको मेरी जो वीडियो अच्छी लगे होगी अच्छी लगे दिसको लाइक कर सकते हैं और अगर आपको कोई भी question पूछ सकते हैं वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद जाहिन मन्दे मात्रा